चंद्रिका अपने छोटे बेटे रजत और बड़े बेटे नवीन के साथ रहती है। नवीन और उसकी बीवी सरिता को एक छोटा बेटा भी होता है, जिसका नाम गोलू होता है। नवीन एक सरकारी नौकरी करता है। वही उसका छोटा भाई रजत एक कम तनख्वाह वाली कंपनी में काम करता है और उसकी हाल ही में मोना नाम की एक लड़की के साथ शादी हुई होती है। एक दिन नवीन अपने कमरे के लिए नया एसी लाता है। ये देखकर मोना और रजत को काफी जलन होने लगती है। माँ जी, देखिए ना, नवीन भाई साहब ने अपने और भाभी के कमरे के लिए बराबर एसी लेकर आए हैं, लेकिन आपके या हमारे बारे में उन्होंने सोचा भी नहीं। अभी गर्मी के दिन आने वाले हैं तो हमें भी गर्म होगा ना। और आपको तो हमसे ज्यादा गर्मी होती है माँ, और आपको वो सहन भी नहीं होती। हमारा ना सही, लेकिन कम से कम आपके बारे में तो भैया को सोचना चाहिए था। अरे ठीक है ना, उसमें क्या है, अब उसके पास उतने पैसे हैं इसीलिए वो लेकर आया है। मेरा क्या है, इतने सालों से तो मैं ऐसी ही रह रही हूँ, तो आगे भी रह लूंगी। और अगर तुम्हें भी ऐसी चाहिए तो तुम भी अपने पैसे से लेकर आओ, अब आगे तुम्हारी मर्जी है बेटा। मोना की जेठानी सरिता वैसे तो अनपढ़ होती है, लेकिन वह स्वभाव से काफी अच्छी और एकदम सर्वगुण संपन्न बहू होती है। एक दिन जब घर पर मेहमान आते हैं तभी वो सरिता के हाथ का खाना खाकर बहुत खुश हो जाते हैं। अरे वाह, क्या बात है सरिता बहू, तुम्हारे हाथ में तो जादू है जादू। इतनी अच्छी पाव भाजी तो मैंने आज तक नहीं खाई। सच में चंद्रिका, मानना पड़ेगा तेरी बहू को, तेरी बड़ी बहू तो बहुत ही अच्छी है। वही दूसरी तरफ तेरे छोटे बहू का हाथ का हलवा, अरे वो तो एकदम फीका फीका सा लग रहा है। खैर देख छोटी बहू, अपनी जेठानी से कुछ सीख लेना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेहमानों की बातें सुनकर मोना को काफी गुस्सा आ जाता है और वो रसोई में जाकर सरिता से कहती है, भाभी कभी तो मुझे भी मौका दे दिया करो, हर वक्त बस खुद ही अच्छा काम करके अपनी तारीफें बटोरती रहती हो। लेकिन मोना, मैंने तो बस हमेशा की तरह ही खाना बनाया है और मेहमानों को वो पसंद आ गया, इसीलिए उन्होंने मेरी तारीफ की। ओ प्लीज भाभी, ज्यादा भोली मत बनो, क्योंकि आप उतनी भोली नहीं हो। और हाँ, चाहे आपकी कोई कितनी भी तारीफें क्यों ना कर ले, आप मेरी बराबरी कभी नहीं कर सकती, क्योंकि आप एक अनपढ़ हो अनपढ़, और मैं पढ़ी लिखी हूँ। हम्म।
इतना कहकर मोना वहां से चली जाती है और तभी चंद्रिका वहां पर आती है। इस मोना बहू की तो ऐसी की तैसी, इसे तो मैं अभी सुनाती हूँ। ऐसे कोई बात करता है क्या अपनी जेठानी से? जाने दीजिए ना माँ जी, मोना मुझसे छोटी है और उसे भले ही बाहरी दुनियादारी और कामकाजी चीजों की समझ है, लेकिन रिश्तों की नहीं है। उसे थोड़ा वक्त लगेगा। मैं उसे अपनी छोटी बहन की तरह मानती हूँ, इसीलिए आप जाने दीजिए। सरिता के कहने पर चंद्रिका मोना से कुछ भी नहीं कहती। फिर एक दिन अचानक से नवीन का एक्सीडेंट हो जाता है और उसमें उसकी मौत हो जाती है। नवीन की मौत के बाद सरिता और उसके पूरे परिवार को बहुत दुख होता है। चला गया रे मेरा बेटा नवीन, तू अपनी माँ को छोड़कर क्यों चला गया बेटा? अब मैं कैसे जीऊंगी तेरे बिना, मेरे जिगर का टुकड़ा। माँ जी, संभालिए अपने आप को। नवीन के जाने के बाद सरिता तो मानो सदमे में ही जा चुकी थी और अब तो वो शांत शांत ही रहने लगती है। अब नवीन के जाने के बाद सरिता की पेंशन चालू हो जाती है, लेकिन नवीन का बैंक अकाउंट और बाकी की सारी चीजें रजत ही संभालता है और वो लोग सरिता को उसके पेंशन के बारे में कुछ भी नहीं बताते। रजत, अगर सरिता भाभी को उनकी पेंशन के बारे में पता चल गया तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी। अरे नहीं मोना, तुम खामखा चिंता कर रही हो। वो ठहरी जाहिल गवार, उन्हें तो पेंशन ये सब बोलने भी नहीं आता होगा। रजत और मोना अब चंद्रिका को सरिता के खिलाफ भड़काना शुरू कर देते हैं। माँ जी, भाभी कब की गई है बाजार में सामान लेने, अभी तक वापस नहीं आई। परसों भी मेरी सहेली बता रही थी कि भाभी पार्क में किसी आदमी के साथ काफी समय तक बात कर रही थी। वैसे तो भाभी ऐसा कुछ कर नहीं सकती, लेकिन अब तो वो विधवा हो चुकी है, इसीलिए उन्हें ये सब शोभा नहीं देता माँ। और रही बात उनके इस बर्ताव की, तो एक औरत अकेली नहीं रह सकती। भैया के जाने के बाद कहीं वो किसी गलत दिशा में ना अपने कदम बढ़ा ले। हाँ रजत बेटा, मोना बहू, तुम दोनों बिल्कुल सही कह रहे हो। मैं अब सरिता बहू पर नजर रखा करूंगी। बहुत हुआ उसका, वो अब एक विधवा है और एक विधवा को अपनी मर्यादा कभी नहीं भूलनी चाहिए।
अब चंद्रिका रजत और मोना के बहकावे में आकर धीरे धीरे सरिता के प्रति बुरा सोचने लगती है। माँ, भैया की पेंशन भी हम अपने पास ही रख लेते हैं। अगर सरिता भाभी को पता चला तो वो ना जाने इसका कैसे इस्तेमाल करेगी। हाँ माँ जी, इसमें मैं भी रजत के साथ हूँ। ठीक है बच्चों, तुम दोनों ही संभाल के रखो इस पेंशन को, वरना अगर ये पैसे उस कलमुही के हाथों लग गए तो ना जाने कैसे संभाल पाएगी वो, आखिर अनपढ़ जो ठहरी। अब रजत और मोना सरिता की पेंशन के पैसों पर ऐश करने लगते हैं। फिर एक दिन वो किसी जगह पर घूमने जा रहे होते हैं, तभी सरिता उनसे कहती है, अरे मोना, देवर जी, आप दोनों घूमने जा रहे हो, लेकिन पिछले महीने तो देवर जी ने कहा था कि इनके पास पैसों की समस्या हो गई है, और तो और अब कोई भी प्लान बनेगा तो वो सीधे छह महीनों बाद ही बनेगा। हाँ तो कहा होगा उसने, लेकिन अभी हम जा रहे हैं ना, उससे आपको कोई तकलीफ हो रही है क्या? अरे नहीं मोना, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तो बस यूं ही पूछ रही थी। देखो भाभी, वो समस्या थी, अब टल गई है और अब हमारे पास पैसे आ गए हैं, इसीलिए हम जा रहे हैं। अब आप टोकिए मत हमें और जाने दीजिए। चलो मोना, ठीक से जाओ बच्चों। और तू नालायक, चल अंदर, बड़ी आई चपड़ चपड़ करने वाली, जा जाकर घर के सारे काम निपटा, यहाँ वकीलों की तरह सवाल पे सवाल करे जा रही है। लेकिन माँ जी, मैं तो बस वो, अरे मैंने कहा ना जा अंदर, एक बार बोली हुई बात समझ में नहीं आती क्या तुझे? दूसरों के हाव भाव देखने से पहले खुद के देख। शाम को इतनी देर तक कहाँ गुल खिलाने जाती है तू? और हाँ, ये सजना संवरना भी बंद कर दे, तू मेरे नवीन की विधवा है, समझी कि नहीं? माँ जी, ये आपको क्या हो गया है? आप पिछले कुछ दिनों से मेरे साथ इस तरह से पेश क्यों आ रही हो? क्योंकि नवीन के जाने के बाद तुझमें जो भी बदलाव आए हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, इसीलिए मेरा ऐसा बर्ताव करना जायज है। हम्म, बेशरम कहीं की। घर में अब धीरे धीरे सरिता की इज्जत कम होने लगती है। चंद्रिका, रजत और मोना तो मानो उसे एक मुफ्त की नौकरानी की तरह ही ट्रीट करते हैं। वो लोग अपने लिए बराबर सरिता के पेंशन के पैसे उड़ाते रहते हैं, लेकिन जब सरिता को कोई जरूरत होती है तब उसे कोई पैसे ही नहीं देता। माँ जी, देवर जी, मुझे बहुत बुखार आया है, मुझे डॉक्टर के पास जाना ही होगा, वरना कहीं कुछ कम ज्यादा ना हो जाए। अगले हफ्ते से गोलू की परीक्षा भी है, अगर मेरी तबीयत खराब हो गई तो उसका ध्यान कौन रखेगा? ओफो भाभी, हल्के से बुखार के लिए आपको डॉक्टर के पास जाने की कोई जरूरत नहीं है। क्या आप भी? अरे मैं इसे अच्छी तरह से जानती हूँ, डॉक्टर के नाम पर पैसे लेकर ये कहीं और तफरी करने चली जाएगी। अरे तुझे तो बस पंछी की तरह उड़ने को आता है और कुछ नहीं। देखो भाभी, आपको कहीं जाने की कोई जरूरत नहीं है, आपके लिए मैं मेडिकल से दवाई मंगवाता हूँ। लेकिन देवर जी, मुझे डॉक्टर जी से एक इंजेक्शन लेने दीजिए, उनके एक इंजेक्शन से ही मुझे तुरंत फर्क पड़ जाएगा। नहीं मतलब नहीं, जा जाकर आराम कर। रजत दवाई मंगवा रहा है ना, फिर भी तुझे बाहर जाने की क्यों पड़ी है? ठीक है माँ जी, माफ कर दीजिए। इस तरह पति के जाने के बाद बेचारी सरिता के घर में जो भी कोई बची कुची इज्जत होती है वो भी खत्म हो जाती है। फिर एक दिन सरिता सब्जी मंडी में सब्जी खरीदने गई होती है, तभी उसे वहां पर उसकी एक पुरानी सहेली रेनू मिलती है। अरे रेनू, कैसी है तू? बड़े दिनों बाद मिली। हाँ सरिता, मैं ठीक हूँ, तू बता, तेरे पति के देहांत की खबर सुनी थी मैंने, काफी बुरा लगा मुझे। हाँ रेनू, अब क्या करे, घड़ी का कोई भरोसा नहीं, कब क्या हो कोई बता नहीं सकता। वो तो है सरिता, लेकिन घर पर सब कैसा है? तुझे तेरी पेंशन तो आती ही होगी ना? मतलब मेरी पेंशन? पेंशन तो बूढ़े लोगों को आती है ना रेनू। नहीं सरिता, तेरा पति एक सरकारी नौकरी में था, इसीलिए उसकी मौत के बाद तुझे पेंशन आनी चाहिए। नहीं रेनू, मुझे तो अभी तक कोई पेंशन नहीं मिली। क्या? नहीं सरिता, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तुझे एक बार तेरा पति जहाँ पर काम करता था वहां जाकर पूछताछ कर लेनी चाहिए। रेनू के समझाने पर सरिता के दिमाग में अब पेंशन के बारे में ही चलने लगता है और वो तय करती है कि घर जाकर सबसे पेंशन के बारे में जरूर पूछेगी। लेकिन जब वो घर पहुंचती है तब वो देखती है कि चंद्रिका, मोना और रजत आपस में सरिता के पेंशन के बारे में ही बतिया रहे हैं। ये देखो माँ, मैंने तुम्हारे लिए यह नई साड़ी लाई है और मोना, तुम्हारे लिए ये गहने। अरे वाह रजत, क्या बात है, ये गहने तो बहुत ही सुंदर है। वो तो अच्छा है कि सरिता की पेंशन आती है, उसके चलते ही हम इन सारी सुख सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं और अच्छी अच्छी चीजों की खरीदारी कर सकते हैं। तीनों की आपस में हो रही बातों को सुनकर सरिता समझ जाती है कि उन तीनों ने ही उसकी पेंशन का इस्तेमाल किया है। अच्छा, तो इसका मतलब आप तीनों ने ही मुझसे मेरे ही पेंशन की बात छुपाई। ये आप लोगों ने सही नहीं किया मेरे साथ। वो ना, वो भाभी। चुप रहो मोना, आज मैं कुछ नहीं सुनने वाली। आप लोगों को क्या लगा मैं अनपढ़ हूँ, गवार हूँ, इसीलिए मुझे कुछ भी पता नहीं चलेगा। लेकिन अब मुझे सब कुछ पता चल गया है। मुझे अपनी सहेली ने एक विधवा के पेंशन के बारे में बता दिया है और वही मैं सोचूं घर में अचानक से इतना सारा खर्चा कैसे हो पा रहा है। आप तीनों मेरे और गोलू के हक के पैसे अपने अपने मजे के लिए इस्तेमाल कर रहे हो। हाँ तो क्या हुआ उसमें, ये मेरे ही बेटे के मेहनत के पैसे हैं और तेरे पेट में इतना दर्द क्यों हो रहा है? गोलू को तो हम संभाल ही रहे हैं ना, और तेरा खर्चा उसे भी तो हम ही उठा रहे हैं। हाँ भाभी, माँ बिल्कुल सही कह रही है। नहीं, आप मेरा कोई खर्चा नहीं उठा रहे, बल्कि मेरे साथ नौकरों से भी बदतर पेश आ रहे हैं। आप लोगों ने तो मुझे एक काम वाली बाई समझ कर रखा है, जो मुंह में आता है वो बस बोलते ही जाते हो। और मुझे मेरे हक का पेंशन चाहिए मतलब चाहिए। वो मेरे पति की कमाई है, मेरे बेटे के पिता की कमाई है। उनके इन मेहनत के पैसों से आप अपने ये फालतू के खर्चे नहीं कर सकते, समझ गए आप तीनों? इसीलिए अब से मैं अपना पेंशन लेकर ही रहूंगी। और अगर नहीं दिया तो तो क्या कर लोगी आप? हाँ, मैं कोर्ट पहुंच जाऊंगी और साथ ही इस घर के चिराग यानी मेरे बेटे गोलू को लेकर चली जाऊंगी यहाँ से। फिर मजे लेते बैठना पैसों के। आप तीनों ने मुझे धोखा दिया है, मेरे अनपढ़ होने का गलत फायदा उठाया है। गोलू को ले जाने की बात सुनकर चंद्रिका बहुत परेशान हो जाती है। ना ना बहू, ऐसा मत करना। गोलू तो मेरे नवीन की आखिरी निशानी है, उसका वो अंश है।
उसे हमसे अलग मत कर बहू। हाँ भाभी, और कोर्ट कचहरी भी मत कीजिए। हम हम आपको आपकी पेंशन दे देंगे और हमें माफ कर दीजिए भाभी। हाँ भाभी, वरना हम फंस जाएंगे। प्लीज ऐसा मत कीजिए। सरिता के बदले हुए रूप को देखकर घर के सभी लोग बहुत घबरा जाते हैं और उसे उसके हक का पेंशन दे देते हैं, जिसके बाद वो उसी घर में अपने अधिकार के साथ रहने लगती है और उन पेंशन के पैसों से वो अपने बेटे गोलू का भविष्य संवारती है। रिद्धि जब शादी करके अपने ससुराल आती है तब वहां के मसालों से बना हुआ खाना रिद्धि को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। हाय हाय, कितना सड़ा हुआ स्वाद है इस दाल का, और ये सब्जी, इसे खाकर तो मुझे मौत ही आ जानी है। मेरे मायके में कितना अच्छा खाना बनता है और यहाँ पर कितना बकवास खाना है। फिर रिद्धि अपनी माँ शर्मिला को फोन लगाती है और मसालों के बारे में बताती है। रिद्धि बिटिया, तू चिंता मत कर, जब पगफेरे की रस्म के लिए तू यहाँ पर आएगी तब तू यहाँ के मसालों को भर भर के लेकर जाना। वहाँ के मसालों का स्वाद अलग है ना, इसीलिए तुझे ऐसा लग रहा होगा। और नहीं तो क्या माँ, इन मसालों का बना हुआ खाना खाकर मेरे मुंह का तो स्वाद ही बिगड़ चुका है। फिर रिद्धि जब पगफेरे की रस्म के लिए अपने मायके जाती है तब वो अपनी माँ के हाथों से बनाए हुए मसालों को डब्बों में भरकर अपने ससुराल लाती है। हुक्कई के पान बनारस वाला, खुल जाए बंद अकल का ताला। आज तो खाना खाकर बहुत ही मजा आने वाला है, क्योंकि ये मसाला मेरे मायके का है। फिर रिद्धि उन मसालों से खाना पकाती है, जिसे खाकर उसकी सास उर्मिला और पति भूषण बहुत खुश हो जाते हैं। अरे वाह बहुरानी, आज का खाना तो एकदम बढ़िया बना है, मजा ही आ गया। सच में रिद्धि, खाना तो बहुत ही बढ़िया बना है। ऐसा कौन सा जादुई मसाला डाला है आज के खाने में? मेरे मायके के जादुई मसाले। <laughs> क्या? हाँ, मेरे मायके में मेरी माँ बहुत ही अच्छे मसाले पीसती है। वो पूरी जी जान लगा देती है और ओकल और सिलबट्टे पर मसाले पीसती है। अच्छा, क्या बात है। मेरी माँ तो इस उम्र में भी बहुत मेहनती है। वो दिन रात परिश्रम करती है। उनका तो कोई जवाब ही नहीं और ना ही उनके इन शानदार मसालों का। अरे बस कर, कितनी तारीफ करेगी। और माँ जी, मैंने तो भर भर के मसाले लाए हैं। अभी आज तो मैंने सिर्फ आलू का सालन और बैंगन का भरता ही बनाया है। बाकी की सब्जियों में जब मेरे मायके के मसाले पड़ेंगे तब तो स्वाद में और भी चार चांद लग जाएंगे। बस बहू बस, अब जा, जाकर मेरे लिए ठंडी छाछ ला। हाँ हाँ लाती हूँ, छाछ भी मसालेदार बनाई है। मेरी माँ तो छाछ में डालने के लिए भी बढ़िया मसाले बनाती है, वो मसाले तो और भी स्वादिष्ट है, एकदम करारा स्वाद आता है छाछ को। हे भगवान, चार दिन हुए नहीं इसकी शादी को और ये अभी से अपने मायके की माला जप रही है। ये लीजिए माँ जी, ये मेरे मायके के मसालों से बनाया हुआ छाछ। बस कर बहू, कितनी तारीफ करेगी अपने मायके की। अरे अभी तो शादी करके अपने ससुराल में आ चुकी है, तुझे थोड़ी सी तो अक्कल होनी चाहिए ना। लेकिन माँ जी, मुझे इस शहर के मसाले बिल्कुल भी नहीं अच्छे लगे, उसमें वो बात है ही नहीं जो बात मेरे मायके के मसालों में है। लेकिन बहू, हमें यहाँ के खाने की आदत है, इसीलिए तू हमारे यहाँ के मसालों से ही खाना बनाएगी, समझी तू? लेकिन माँ जी। उर्मिला कुछ नहीं बोलती और वहां से चली जाती है। लेकिन रिद्धि अपनी हरकतों से बाज नहीं आती और वो फिर अपने मायके के मसालों से खाना बनाती है। रिद्धि बहू, तूने फिर से अपने मायके के मसालों से खाना बनाया ना, बाज नहीं आएगी तू। क्या करूं माँ जी, अब मुझे मेरे मायके के मसाले ही पसंद है, उनकी बात ही निराली है। समधन जी के मसाले तो वाकई में अच्छे हैं, लेकिन अगर तू अपने मायके के मसालों से ही खाना बनाएगी तो यहाँ के मसालों का क्या करेंगे? तुझे मैंने कल ही कहा था कि तू यहाँ के मसालों से खाना बनाएगी। अरे माँ जी, आप नहीं जानती कि मेरे मायके के मसाले क्या है। अरे इस शहर के लोग दुकानों से मसाले खरीदते हैं, पैकेट वाले मसालों में मिलावट होती है। मेरी माँ ने तो खुद अपने हाथों से ये मसाले पीसे हैं, दूर दूर से लोग उनके मसाले लेने आते हैं। बस बहू, बहुत गा लिया तूने अपने मायके का गुणगान। कभी कभार समझ में आता है, लेकिन रोज रोज तो अपनी चला नहीं सकती। ये मेरा घर है और मैं तेरी सास हूँ, तू मेरी सास नहीं है। इसीलिए जो मैं तुझे आदेश दूंगी उसका तुझे पालन करना ही होगा। उर्मिला को रिद्धि पर बहुत गुस्सा आता है। इस रिद्धि की तो ऐसी की तैसी, अपने मायके के मसालों पे बहुत ही उड़ रही है। अभी इसके सारे मसाले गायब कर देती हूँ, इन मसालों को तो मैं लोगों में बांट देती हूँ। फिर उर्मिला सारे मसालों को पैकेट्स में पैक करती है और उन्हें लोगों में बांट देती है।
और जब रिद्धि अपने मसालों को देखने जाती है तो उन्हें गायब देखकर वो हैरान रह जाती है। अरे ये क्या, मेरे माँ के मसाले कहाँ पर गए? यहीं पर तो रखे थे मैंने। क्या हुआ रिद्धि बहू, इतनी परेशान क्यों है तू? अरे माँ जी, मेरे माँ के बनाए सारे मसाले गायब हो चुके हैं, पता नहीं कहाँ चले गए। अरे बहू, मसालों को पैर थोड़ी ना है जो कहीं चले जाएंगे। लगता है कोई चोर आया होगा और उसने ही चोरी किए होंगे। कैसी बेतुकी बातें कर रही हो माँ जी, भला मसालों को भी कोई चोरी कर सकता है क्या? अब तू ही कहती है कि उनकी सुगंध कितनी अच्छी है, कोई भी उसे सूंघकर दीवाना हो जाएगा। नहीं माँ जी, आप मानो या ना मानो, लेकिन मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा है। अरे नहीं बहू, दाल में ना तो कुछ काला है ना पीला है। तुझे पता है आजकल मसालों के दाम कितने महंगे हो गए हैं, इसीलिए उन चोरों ने मसालों की चोरी की होगी। हम्म, जाने दो, वो चोर भी क्या याद रखेगा, उसे भी पता चलेगा कि उसने कितने टेस्टी मसाले चुराए हैं। इस चोरी के बाद रिद्धि अपने मायके से और भी मसाले मंगवाती है, जिसे देखकर उर्मिला का गुस्सा और भी ज्यादा बढ़ जाता है। फिर वो अपने बेटे के कान भरती है। भूषण बेटा, अपनी बीवी को समझा, कब तक, आखिर कब तक हम उसके मायके के मसालों से बना हुआ खाना खाएंगे? हाँ माँ, आप बिल्कुल सही कह रही हो। अरे मेरे समझाने पर वो मुझे ही दो शब्द सुनाने लगती है। अब तू ही देख अपनी बीवी को। ठीक है माँ, मैं उससे बात करूंगा। फिर भूषण रिद्धि के पास जाता है। देखो रिद्धि, मैं जानता हूँ कि तुम्हारे मायके के मसाले बहुत ही स्वादिष्ट है, लेकिन मुझे बचपन से इसी शहर के मसाले खाने की आदत है, इसीलिए प्लीज अपने मायके के मसाले का खाना मत बनाया करो। अरे ऐसे कैसे ना बनाऊं, शादी सिर्फ मैंने नहीं की, तुमने भी की है। हर त्याग सिर्फ मैं ही क्यों करूं? तुम्हारे लिए तो मैं अपना मायका छोड़कर आ गई और तुम इतना छोटा सा त्याग भी नहीं कर सकते क्या मेरे लिए? पर रिद्धि, देखो भूषण, अगर तुम्हें इतनी ही दिक्कत है तो अपनी माँ से कहो खाना बनाने के लिए। मैं अपने लिए सब्जी अलग से बनाया करूंगी, वो भी अपने मायके के मसालों से। फिर तुम खाते रहना यहाँ के मसाले की सब्जी। ठीक है रिद्धि, मुझे इस बात से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये बात तुम पहले माँ से पूछ लो। उतने में वहां पर उर्मिला आ जाती है। तुम दोनों की सारी बातें मैंने सुन ली और मैं ये त्याग बिल्कुल नहीं करूंगी। बहू, तुझे बदलना ही होगा। तुझे अपने मायके के मसाले छोड़कर यहाँ के मसालों से खाना बनाना होगा। हाँ हाँ, क्यों करेगी आपको ही टैग? पहले दिन जब मैंने उन मसालों का खाना बनाया था तब तो बड़े तारीफों के पुल बांधे थे आपने, लेकिन बाद में आपका ईगो हर्ट हो गया और इसीलिए आपने अपने मसाले इस्तेमाल करने की जिद पकड़ ली। ये तो कैसी बातें कर रही है बहू? मैं तो बिल्कुल सच कह रही हूँ। आप मेरी माँ से जलती हो क्योंकि वो इस उम्र में भी कितनी मेहनत करती है और इतनी सक्सेसफुल है। चुप कर बहू। चुप क्यों हूँ मैं? मैं एकदम सच कह रही हूँ। देखो माँ जी, मैं अपने फैसले से टस से मस नहीं होऊंगी, समझिए आप? वरना एक काम कर सकते हैं, एक दिन मेरे मायके के मसालों से खाना बनेगा और एक दिन आपके मसालों से। चलेगा आपको? ठीक है, मुझे इस फैसले से कोई परेशानी नहीं। तभी वहां पर पड़ोस की दो औरतें आती हैं। अरे उर्मिला बहन, क्या मसाले दिए थे आपने? उन्हें खाकर तो मेरा रूठा हुआ पति भी मान गया। सच में बहुत लाजवाब मसाले थे। मुझे और पांच किलो चाहिए साल भर के लिए। मैं अपनी बेटी को भी भिजवाऊंगी और मुझे दस किलो चाहिए। माँ जी, ये कौन से मसालों की बात कर रही है? आ, बहू, वो दरअसल मैंने। फिर उर्मिला रिद्धि को सारा सच बता देती है, जिसे सुनने के बाद रिद्धि और भूषण चौंक जाते हैं। माँ जी, ये आपने बहुत गलत किया है, लेकिन आपकी इसी गलती के कारण मेरी माँ का ही अच्छा हुआ क्योंकि उन्हें और कस्टमर्स मिल गए। फिर अंत में उर्मिला के कारण रिद्धि के मायके के मसाले और भी ज्यादा बिकने लगते हैं और उस दिन के बाद से वो एक दिन मायके के और एक दिन ससुराल के मसाले इस्तेमाल करती है। शहर में रहने वाला राघव एक गांव की लड़की धन्नो से शादी करता है और उसे शहर में अपने घर ले आता है, जहां उसकी मां शीला, बहन रीमा और ससुर पन्नालाल तीनों धन्नो को देखकर हैरान रह जाते हैं। नमस्ते अम्मा जी, बाबूजी और ननंद जी। हमार नाम है धन धनाधन धन्नो। प्यार से हमारी माँ हमको धनिया भी बुलाती है। माँ, मैं गांव घूमने के लिए गया था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये ट्रिप मेरे लिए इतनी स्पेशल बन जाएगी। धन्नो से मिलकर ऐसा लगा जैसे मेरे दिल के सारे अरमान पूरे हो गए। अरे बेवकूफ, बेअक्कल गधेड़ा कहीं का, अक्ल तो तेरी बचपन से ही पिछवाड़े में है। तुझे ला ला कर इस गांव की गवार को ही मेरी बहू बनाकर लाना था क्या? रहने दो ना शीला, क्यों बच्चे को डांट रही हो? लड़की गांव की है तो क्या हुआ? अरे लेकिन तनिक हमें पूछ लेता तो कौन सा बवासीर हो जाता इसे। रहने दो माँ, अब ज्यादा फटे हुए लाउडस्पीकर की तरफ बजो मत। धन्नो भाभी आओ ना अंदर, वेलकम। सभी घर वाले धन्नो का बड़े ही प्यार से स्वागत करते हैं। क्यों ना करते भला, राघव सबका चहीता जो था। शादी के बाद पहले ही दिन जब धन्नो अपनी पहली रसोई की रस्म कर रही होती है, तभी वहां पर शीला आती है। तभी वहां फ्रिज में वो मंदिर की घंटा रखा हुआ देखती है। हे भगवान, अरे बहू तेरी अक्कल क्या घास चरने गई है क्या? ये घंटा तूने फ्रिज में क्यों रखा है? लेकिन अम्मा जी, वो इस स्मार्टफोन के वीडियो में तो यही बता रहे थे कि सारी सामग्री मिलाने के बाद एक घंटा फ्रिज में रख दो। वही तो किए हैं हम, और का काउनो खून खराब थोड़ी किए हैं जो आप इतना बवाल मचा रही हो। हे भगवान, अरे बेवकूफ, एक घंटा फ्रिज में ये आटा रखने की बात कर रही थी वो शेफ। तू भी ना सच में, हाय हाय, हमका माफ कर दियो अम्मा जी, हमसे बहुत ही बड़ी भूल हो गई। धन्नो ओवन में पराठा गरम करने के लिए रख देती है और वो उसका बटन ऑफ करना ही भूल जाती है, जिसके बाद वो ओवन ब्लास्ट हो जाता है। हे भगवान, ये क्या हो रहा है मेरे घर में? जब से ये धन्नो आई है मेरा सिर दर्द के कारण रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। राघव भैया, के झोपड़ी से उठाकर लाए हो आप ऐसी पगलेट लड़की को? हाय हाय, माफ कर दो, हमारे से गलती हुई गई, हम आइंदा से बहुत ही ध्यान देंगे, पक्का पेराम जी। नहीं बहू, इससे पहले कि तू मेरा पूरा किचन जलाकर रख दे, तू निकल यहाँ से। आज के बाद तू इस किचन में कदम तक नहीं रखेगी, समझी तू? ठीक है अम्मा जी, जैसे ना आपको सही लागत हो। धन्नो को अब रसोई में जाने से मनाही की जाती है। एक दिन बहुत तेज तूफानी बारिश होने लगती है और राघव और उसके पिता पन्नालाल दोनों की ट्रेन अटक जाती है। रीमा, बस भगवान करे कि तेरे पापा और भैया जल्द से जल्द घर पहुंच जाए, वो भी सही सलामत। आप चिंता मत करो माँ, ट्रेन थोड़ी देर में चलने लगेगी, रेलवे विभाग से जानकारी आई है। अम्मा जी, ननन जी, का हुआ? बहू, वो न्यूज़ में बता रहे थे कि भारी वर्षा के कारण ट्रेन अटक गई है और उसी ट्रेन में राघव और पन्नालाल जी भी है। अरे दादा, बस इतनी सी बात। अरे फिर वो वर्षा को ही टरन से उतरवा दो ना, तो टरन अपन आप फास्टम फास्ट चलने लगेगी। क्यों, सही कहा ना ननन जी? हे भगवान, तेरा कुछ नहीं हो सकता बहू। फिर एक दिन जब शीला छत पर जाती है तब तो अपने सारे सुखाए हुए कपड़ों को सफेद पेंट से भरा हुआ पाती है। ओ तेरी, ये क्या? ये सबके कपड़ों पर सफेद पेंट किसने लगाया? ये कपड़े तो धन्नो ने धोए थे। धन्नो इधर आ। का हुआ अम्मा जी, दिन दहाड़े कौनो भूत भूत देख लिया का, जो इतना तेज गला फाड़ फाड़ कर चिल्ला रही हो? अरे मेरी दिमाग से पैदल बहू, तुझे मैंने सफेद रंग के बॉटल के आले से कपड़े धोने के लिए कहा था, तूने सफेद पेंट से सारे कपड़े धो दिए। अब ये पेंट इन कपड़ों से कभी नहीं निकलेगा। कर दिया ना सारे कपड़ों का सत्यानाश। हाय हाय, माफ कर दियो अम्मा जी, हमने अपन जीवन में सफेद पेंट कब्बू नहीं देखा, ओकरे कारण हमका लगा कि वो पेंट ही शहरी आला है। तू कल से कपड़े भी धोना बंद कर दे। तू एक काम कर, तू कुछ काम ही मत कर। गधी बैल बुद्धि कही की, तुझे कुछ नहीं आता क्योंकि तू सच में दिमाग से पैदल है। ना जाने कहाँ से तुझे मेरे बेटे ने पसंद कर लिया। हम्म। एक दिन धन्नो की सहेली रज्जो घर पर आती है। तभी, कैसी है धन्नो? मैं यहाँ शहर में अपने चचेरे भाई की शादी में आई थी, तब सोचा कि राघव जीजू से पता पूछकर चुपके से तेरे घर पर तुझे मिलने आ जाऊं। अच्छा हुआ जो तू यहाँ आ गई। कैसन है तू? अरे डफर, तू इस तरह अपने गांव वालों की जैसी बातें क्यों कर रही है? ढंग से बात करना। अरे हाँ, वो मुझे अब यहाँ आदत हो गई है। I missed you duffer. अच्छा हुआ जो तू मुझे यहाँ मिलने आ गई। अरे वाह बहू, तू अचानक से इतनी अच्छी और शुद्ध हिंदी कैसे बोलने लग गई रे? दो मिनट पहले तक तो तू गांव की भाषा बोल रही थी। अरे आंटी जी, ये आप कैसी बातें कर रही है? हमारे पूरे गांव में धन्नो के जैसे शुद्ध हिंदी कोई बोल ही नहीं सकता। अच्छा वो सब छोड़िए, जा धन्नो जल्दी से मेरे लिए मेरे फेवरेट मालपुए बना कर ला। तेरे हाथ का खाना खाने के लिए मैं कब से तरस गई हूँ। क्या मालपुआ और ये बनाएगी। <laughs> अरे इस लड़की को तो ढंग का खाना तक बनाना नहीं आता, इसे खाना तो क्या दूसरा कोई भी काम नहीं आता, तो ये मालपुए क्या खाक बनाएगी? एक नंबर की पगलेट औरत है। नहीं आंटी जी, शायद आपको कोई गलतफहमी हुई है। अरे मेरी दोस्त धन्नो। अरे रज्जो चुप हो जा मेरी माँ, इतनी तारीफ बहुत हो गई। अरे तू चुप कर। आंटी जी आपको पता है गांव में कुकिंग कंपटीशन जीती है ये धन्नो, पूरे गांव में सबसे पहले आई थी कॉलेज में। धन्नो बहुत ही होशियार है। क्या और क्या क्या आता है भाभी को बनाने के लिए? अरे कुछ नहीं, ये मेरी बस यूं ही तारीफें कर रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है, जो सच है मैं वही बता रही हूँ। अरे लेकिन तू इतना क्यों शर्मा रही है? इस दुनिया में ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो इसे बनानी नहीं आती, ये सब कुछ बना सकती है। अच्छा बहू, तो ये बात है। नहीं माँ जी, मेरा मतलब अम्मा जी तुम दोनों बातचीत जारी रखो, हम अभी आते हैं। चल रीमा बिटिया। रीमा और शीला रसोई में चले जाते हैं और फिर, क्या हुआ है यार धन्नो, ये तेरी सास तेरे बारे में ऐसे क्यों बोल रही थी? ये तुझसे जलती है क्या? चुप हो जा मेरी माँ, चुप हो जा। तू यहाँ मुझसे मिलने आई थी या मेरी जिंदगी में कलेश करवाने? मेरा सारा प्लान तूने बर्बाद करके रख दिया है। अब अगर तू थोड़ी देर और भी रुकी यहाँ तो प्लान के साथ साथ मैं भी बर्बाद हो जाऊंगी। निकल जा यहाँ से, चल निकल। धन्नो रज्जो को भगा देती है और तब वहां पर शीला और रीमा आते हैं और धन्नो को दे दनादन पीटने लगते हैं। क्यों किया तूने दिमाग से पैदल होने का नाटक, बता जल्दी। माँ जी पहले तो हम गरीब थे, इसीलिए कुकिंग कंपटीशन जीत गई, पढ़ाई लिखाई की, जॉब की, लेकिन जब मुझे राघव मिला तब मैंने पहले से ही सोच कर रखा था कि मैं ससुराल जाकर कुछ भी काम नहीं करूंगी, बस आराम करूंगी। बचपन से लेकर आज तक मैंने बहुत मेहनत की है माँ जी, लेकिन अभी आपको पहले से डबल मेहनत करनी पड़ेगी भाभी। अब आप तो गई काम से। धन्नो के ससुराल वाले अब उससे और भी ज्यादा काम करवाते हैं और वो अपने ही खोदे हुए गड्ढे में बुरी तरह गिर जाती है।